ग्रोथ बढ़के यहां आ गई है जैसे जैसे हमारे रियल बालों की ग्रोथ होती है तो यह आपस में उलजना शुरू हो जाते है जब यह उलजना शुरू हो जाते है तो फिर इनको सुलजाना बहुत ही मुश्किल होता है अगर माम एक महीना और लेट कर देती तो इनके अपने सारे बाल उलज जाते फिर रियल बाल जो है वो डामेज होते इसलिए हमें देखना पड़ता है कि बाल उलजे हैं या सुलजे हुआ हैं अगर माम के बाल एकदम सुलजे होते कुछ भी टांडल नहीं होता तो हम इसको एक महीना दो महीने और छोड़ देते ने बाद हम रिपिल करते हैं लेकिन आज बाल उलज रहे हैं जो लिव ज़रूरी है अगर आज हम इनका रिपिल कर देंगे तो रियल हेर बिल्कुल भी डामेज नहीं होगा यही बाल हम दो महीने बाद रिफिल करेंगे तो real hair बहुत damage होगा इसलिए depend करता है कि बाल उलचे है कि बाल नहीं उलचे किसी किसी के एक साल के बाद भी बाल बिल्कुल नहीं उलचते एक एक extension अलग अलग होता है तो हमको एक साल तक रिफिल नहीं करना पड़ता है किसी किसी क्लाइन का दो महीने में ही बाल आपस में उलच जाता है तो हमको दो महीने में ही रिफिल करना पड़ता है इसलिए रिफिल का टाइम सबका अलग अलग होता है Bu one time to day two ninety four months 스RIA QD पार कर के आपको फाइनल रिजल्क दिखाते गानिये के भालो की quality आप देख सकते हो ँने जो 4 महीने पहले आज भी बालो की quality आज पर करें दिखेंlor है और ये एक्सेंट्व इंट्थ हुमारी रिफलिंग दन हो चुकी है आपने हम्हारी रिफलिंग दन हो चुकी है अपने माम के बालों की क्वालिटी आप देख सकते हो हमने जो चार महीने पहले लगाया था आज भी में के बालों की क्वालिटी एज इस है माम के लिए अपने रियल है और यह अगर बाल उल्चे होंगे तुमको फिर रिप्रिल करनी पड़ेगे अगर नहीं वंगे तो हम 6 महने कर टाइं के बार दियो रिप्रिकर ठांक यू